सुहाना ने गोलियां खाली थी और उसके गोलियां खाते ही काकी ने जो देखा उससे उनके होश ओर गए थे क्योंकि सुहाना ने जैसे ही दवाई खाई उसका पेट दर्द अचानक से गायब हो गया साथ ही उसका कराना भी बंद हो गया काकी ये देखकर दो कदम पीछे हट गई अब उन्हें डर लगने लगा था उनके दिमाग में पंडित जी की कही बाते घूमने लगी अगर दर्द खत्म हो गया तो फिर समझ जाईएगा कि ये वही चीज है जो किताब में लिखी है जो हमने पड़ी है काकी अब सुहाना की तरफ देखते हुए खुद से बोली नहीं इसका मतलब है उस किताब वाली बात सच है अब क्या होगा एक तरफ काकी जहां इंसावालों से गिरी हुई थी तो वहीं सामने बैठी सुहाना को कुछ अजीब सा लगने लगा उसकी पल के भारी होने लगी दवाई खाने से जहां सुहाना को इस पेट दर्द से राहत मिली थी तो वहीं उसके बात से ही उसका सिर भी घूमने लगा था और वो लगभग बेहोशी की हालक में पहुँच गई फिर सुहाना दिवार से सटकर बैठ गई और धीरे धीरे उसकी आखे अपने आप ही बंध होने लगी काकी को लगा शायद दवा की असर से वो सो गई है इसलिए वो सुहाना को वहीं छोड़ कर अंदर चली गई वहीं सुहाना को इस बेहोशी की अवस्ता में अपने सपनों में कुछ द्रिश्य दिखाई दे रही थे कुछ धुन्दले से द्रिश्य तब ही उसने अपने सपने में एक बड़ी और वीरान सी हवेली को देखा जिसके आसपास के सारे पेड़ पौधे सूख गए थे और सब कुछ बंजर और उजाड हो चुका था हवेली की दीवारों पर काई जमी हुई थी आसपास जंगली सूखी घास की जाड़ी आउगी थी और हवेली की उपर उड़ रही चीलें उसे भयावभ बना रही थी इन सब के अलावा सूखाना को हवेली के अंदर से अजीब अजीब सी आवादें सुनाई दे रही थी ये सब सूखाना नीम बेहोची की हालत में अपने सपने में देख रही थी इस बीच उसके नजर हवेली के ठीक सामने खड़ी एक लड़की पर गई जिसने ठीक सुहाना के जैसी आस्मानी रंकी साड़ी पहनी हुई थी फिलाल सुहाना की तरफ उस लड़की की पीट थी और सुहाना को अपने सपने में अभी तक उसका चेहरा नहीं दिखाई पड़ा था कि तभी उस लड़की ने अपनी गर्दन पीछे की तरफ पलपी और उसका चेहरा सुहाना को साफ साफ दिखाई दिया उस लड़की के चहरी को देखते ही सुहाना बुरी तरह से हैरान हो गई उसे कुछ भी समझ नहीं आया सुहाना उसी बेवोशी की हालत में कुछ से बड़बडाते हुए बोली ये ये तो मैं मैं हूँ पर मैं यहां कैसे ये कौन से जगा है सुहाना नींद में ये बड़बडा ही रही थी कि तभी वो सुहाना जैसी लड़की जो से सपने में दिख रही थी उसका चहरा बदल गया उसके बाल बिखर गए आँखे सुर्क लाल हो गई और चहरा किसी पत्थर की तरह भाव हीन और सफेध हो गया फिर सुहाना ने देखा उस सपने वाली सुहाना जैसी लड़की की सामने से साड़ी भी तार तार थी जैसे किसी ने बेर्रहमी से उसके कपड़े फार दिये हो इतने में सपने में सुहाना जैसी दिखने वाली लड़की के शरीर पर एक चिपकिली आकर गिरी फिर एक और चिपकिली उसके उपर आकर गिरी और फिर धीरे धीरे कई सारे चिपकिलिया उस सपने वाली सुहाना के इर्द गिर्द गिरने लगी इतनी सारी चिपकलियों को देख कर सपने वाली सुहाना जोर जोर से चिला पड़ी जहां एक तरफ सपने में देख रही सुहाना चिला रही थी वहीं दूसरी तरफ बेहोश पड़ी सुहाना भी ये देख कर चिलाने लगी बचाओ बचाओ और ये कहते कहते सुहाना ने अपनी आँखे खोल दी और जब आसपास देखा तो उसने खुद को काकी के घर में पाया सुहाना ने अपनी आखे खोली ही थी कि तभी उसकी नजर सामने जमीन पर गई जहां चारों तरफ कई सारी चिपकलियां सुहाना को घेरे थी अपने आसपास इन चिपकलियों को देख कर सुहाना डर गई और धर-धर कापने लगी उसने बहुत हिम्मत करने के बाद चिलाते हुए कहा सुहाना की आवाज सुन काकी जो दूसरे कबरे में थी जट से आई और सुहाना को ऐसे डरते देख कहा काकी ने सुहाना के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा काकी की आवाज सुन सुहाना ने डरते हुए अपने आखे खोली और देखा कि आसपास कुछ नहीं है और फिर आसपास देखते हुए बोली यह कहते कहते सुहाना रुख गई और तभी उसे महसूस हुआ कि उसके पेट में फिर से दर्द उठना शुरू हो गया है काकी के द्वारा दी गई गोली से पहले तो उसे आराम मिल गया था पर जब उसने अपने सपने में खुद को भयानक हालत में उस अजीब सी हवेली में देखा और उसके बाद उन शिपकलियों को देखा उसे अजीब सा लगनी लगा था और इन अजीबों गरीब घटनाओं से उसका दर्द एक बार फिर बढ़ गया काकी मुझे बहुत अजीब लग रहा है मेरी मदद कीजिए उसके पेट में इतनी तेजी से दर्द उठा था कि उसकी आवाज भी मुश्किल से निकल रही थी काकी ने सुहाना को जब ऐसे देखा तो उन्हें एक पल के लिए उस पर दया आ गई और उन्हें हैरानी भी हो रही थी दवाई खाने के बाद तो सब ठीक था लगता है सुहाना बच्चे को जन्म देने वाली है अब चाहे कुछ भी हो मैं इस हाल में सुहाना को अकेले नहीं छोड सकती मुझे जल्दी से सारी चीजों का इंतजाम करना होगा इतना कहकर काकी पानी गर्म करने चली गई साथ ही कपड़ों का इंतजाम करने लगी एक तरफ काकी के घर के अंदर सुहाना दर्ट से चिला रही थी तो वहीं दूसरी तरफ गाउं के चोराहे पर कुछ औरते सुहाना को लेकर कुछ बाते कर रही थी उन्मे से पहली औरत ने कहा वैसे तुम सबने गौर किया है काकी के घर जो लड़की आई है वो बिन ब्याही है उपर से मैंने ये भी सुना है कि उसका दो महीने में छे महीने जित्ता पेट हो गया है उस ओरत की बास दूसरी औरत ने कहा हाँ चमपा पता नहीं किसका पाप धूर रही है वो चरितर हीन अपने पेट में वो ये बाते कर हीन रही थी कि तभी सामने से एक औरत हरबडाते हुए आई उसे देख सबने एक साथ पूछा क्या हुआ मालती कोई पहाड गिर गया क्या जो इतनी हरबड़ी में आ रही हो अरे पहाड गिरता तो कोई बात नहीं थी पर यहाँ उससे भी बड़ी बात हो गई है वो काकी के घर जो लड़की आई है न वो हमारे गाउं में अपने नाजायस बच्चे को जन्म देने वाली है मालती ने कहा मालती की बास सुन बाकी ओरते चौग गई और बोली ये क्या कह रही हो तुम वो ऐसे हमारे गाउं में किसी के पाप को कैसे जन्म दे सकती है हमें मुख्या जी से बात करनी चाहिए इतना कहकर सारी ओरते मुख्या के घर की तरफ बढ़ने लगी जैसे जैसे वो ओरते मुख्या के घर की तरफ बढ़ रही थी आसमान में काले बादल छा रहे थे साथ ही हवाओ ने भी अपनी रफ्तार बढ़ा दी थी मानवों किसी अन्हूनी के होने का संकेत दे रहे हो इस वक्त शाम के पांच बच रहे थे मगर चारों तरफ अंधेरा हो गया था जहां मौसम भयावा हो चला था तो वहीं वो औरते अ मुखिया के खरपो चुकी थी सभी ने मुखिया जी को आवासदेटे हुए कहा मुखिया जी बाहर आइए और देखिये गाउं में हमारे पुर्कों के बनाएं नियमों के साथ खिलवाड होने जा रहा है और तों कि आवास शेंतेफिवा और गया और बूरा क्या हुआ तब चंपा बोली, वो बिन ब्याही लड़की जो काकी के यहां रह रही है, वो अपनी नाजायज आउलाद को जन्म देने वाली है ये सु मुख्या बोला नहीं, ये गलत है, गाओं के नियमों के खिलाफ है ये, आप सब का कहना ठीक है, चलिए, हम सब काकी के घर चलते हैं और बात करते हैं इतना कहकर, मुख्या और वो औरते काकी के घर की तरफ चल दिये एक तरफ मुख्या जी गाओ बारों के साथ काकी के घर की तरफ आ रहे थे तो वहीं सुहाना ने बच्चे को चन्म दे दिया था सुहाना बेजान सी चार पाई पर पड़ी हुई थी और बच्चे को चन्म देने के बाद बेहोशी की हालत में थी अब एक बार फिर बेहोशी की हालत में सुहाना को सपना दिखाए देने लगा सपने में सुहाना जो कुछ भी देख रही थी वो आज का नहीं लग रहा था सपने में सब कुछ एक ऐसी घटना की तरह देख रहा था मानो वो घटना आज से 25-30 साल पहले घटी हो सुहाना ने अपने सपने में देखा एक गाउं की लड़की को कुछ औरतों ने पकड़ रखा है और ये लड़की दिखने में बिलकुल आज की सुहाना जैसी है पर इसने साणी को एकदम अलग तरह से बाढ़ा हुआ है जैसे आज कल नहीं पहनते ये गाउं बिलकुल भी आज के गाउं जैसा नहीं है यहाँ पक्के घरों के बदले मिटी के घर है और सड़की भी कच्छी है इन ओरतों का पहनावा भी एकदम अलग है इन सबने एक जैसी काली साड़ी पहनी है उन काली साड़ी वाली ओर्तों ने उस सपने वाली सुहाना को घूरते हुए कहा इस लड़की के अंदर डायन का वास है और इसी लिए इसे निर्वस्त्र करके पूरे गाउं में घुमाओ यही इसकी सजा है तभी एक और अवरत बोली इतना कहते हुए वो वाड़ते उस सपने में दिख रही सुहाना के कपड़े तार तार करने लगी सपने में दिख रही सुहाना चिला रही थी जहाए एक तरफ सपने में दिख रही सुहाना के साथ कुछ और तयाचार कर रही थी वहीं दूसरी तरफ आज की सुहाना जो बच्चे को चर्म देने के बाद बेहोश पड़ी थी वो बेहोशी की हालत में चलाते हुए उठ गई नहीं, मैं टायर नहीं हूँ ये चलाते हुए उसके जैसे ही अपनी आखे खोली तो पाया कि वो काकी के घर पर है और फिर वो खुद से बोली ये कैसे सपने आ रहे है मुझे पहले मैंने खुद को उस जीब सी हवेली में देखा और फिर वो ओड़ते, मुझे दायन कह रही थी हांके ये सब हो क्या रहा है मेरे साथ सुहाना ये सब सोच ही रही थी कि उसने देखा कि उसके बगल में उसका बच्चा नहीं है अपने आसपास बच्चे को न पाकर उसने काकी को आवाज दी काकी, हो काकी, सब ठीक तो है ना, मेरा बच्चा कहा है उसकी आवाज सुनकर काकी भागती हुई आई और बोली हाँ तेरा बच्चा पर वो काकी को इस तरह घबराया हुआ देख सुहाना बोली क्या हुआ काकी बच्चा कहा है और लड़का हुआ है ये लड़की इस पर काकी ने कहा तुम्हें लड़की हुई है सुहाना लेकिन वो काकी ने ये कहतो दिया था पर उनके चहरे पर अजीब सभाव था जिसे देख सुहाना बोली लेकिन क्या काकी? सुहाना की बात सुन काकी थोड़ा धबरा गई और फिराचल से अपने चहरे को पोच्छते हुए बोली असल में बच्ची पर कुछ खत्रा तो नहीं है लेकिन वो वो बहुत काकी अपनी बात पूरी करती इससे पहले ही दर्वाजे पर धर धर की आवाज आनी इसे ने बाहर से कहा काकी दर्वाजा खोल लिये आपसे कुछ बात करनी है काकी आपके घर में इतने दिनों से एक लड़की रह रही है और हमें पता चला है कि वो बच्चे को जन्म देने वाली है किसका पाप लेकर वो यहाँ चुपी हुई है बताइए काकी काकी अभी को जवाब देती कि दो-तिन औरतें आगे आई और कहा देखी हम ये नहीं कहा रहे हैं कि आपने उस लड़की को अपने घर में रखतर गुनाह किया पर हम बस ये जानना चाहती है कि वो शादी शुदा है या नहीं आप हमें उसकी शादी का सबूत दे दीजे हम चले जाएंगे तब ही एक औरत आगे आकर तबाक से बोली शादी हुई होगी तब देंगी न सबूत मुझे नहीं लगता कि वो शादी शुदा है क्यूंकि जब वो हॉस्पिटल आई थी तब मैंने देखा था ना मांग में सिंदूर था ना ही गले में मंगल सुतर कहीं से भी वो सुहागे नहीं लग रही थी इसलिए हम सब को उसी से सच पूछना चाहिए उस वारत की बाते सुथ सारे गाउवाले चिला पड़े हाँ हाँ बाहर निकालो उसे फिर सब कुछ साफ हो जाएगा गाउवालों को ऐसे गुस्सी में देख काकी नी दर्बाजे पर उन लोगों को रोपते हुए कहा नहीं आप सब रुप जाईए ऐसा मत कीजिए पर तभी गाउव के कुछ मर्द काकी को धक्ता देते हुए अंदर चले गए जहाँ पर सुहाना चुपी थी और सुहाना को देख कर एक आदमी बोला ये रही पपरो इसे और बाहर निकालो कहते हुए उस आदमी ने सुहाना का हाथ पकड़ लिया और उसे खीचते हुए बाहर लिया आया जारे दो मुझे तेरी कुछ नहीं किया छोड़ दो मुझे तब जोड सी सुहाना ने तरहते हुए दर्धरी आवाज में हाथ जोड़ देख कहा और ये कहते कहते सुहाना गिर करेए, तब ही मुख्या की नजर सुहाना पर गई, जो ज़मीन पर बैठे गिर गिडा रही थी, मुख्या ने सुहाना को उपर से नेची तक बड़े गौर से देखा, जहां इक तरफ गाउं वाले सुहाना से सच जाने को बेताभूरे थे, तो वहीं मुख्या की नस्रे सुहाना की उपर से हट ही नहीं रही थी। सुहाना को बुरी नजर से देख वो अजीब तरीके से मुस्कुरा रहा था। तब यूस आदमी ने सुहाना की बालों को और भील स्यादा तसकर पकड़ लिया और घसीटते हुए भूला। बोलो जल्दी सारे गाउं वाले जानना चाते हैं कि किसका पाप लिये घूम रही हो नहीं तो तुम्हारा बोहाल किया जाएगा जो तुम सोच भी नहीं सकती। इतना कहकर उस आदमी ने सुहाना को घसीटना शुरू कर दिया। सुहाना गर्थ से तड़प में लगी और खुद के लिए दया की भीत मामने लगी पर किसी को भी सुहाना पर दया नहीं आ रही थी। तभी चंपा ने सुहाना की पेट की तरब देखे हुए गाए इसने तो बच्चे को जर्म दे दिया है इसके बच्चे को ले आओ फिर ये सब कुछ बताएगी। शूर कर चला गया। पूरी बात सुनकर गाउवालों का गुस्ता और भी ज्यादा बढ़ गया। गाउवाले अभी कुछ कहते इतने भी मुख्या के दिमाग में कुछ खयाल आया। उसने कहा, छोड़ दो इसे, वैसे भी इसके साथ पहले ही बहुत गलत हो चुका है। मुख्या के बात सुन सारे लोग चौंक गए और एक गूसे का मूँ देखने लगे। ये आप क्या कह रहे हैं, आपको पता है न इस लड़की न हमारे गाउव के नियम तोड़े हैं, फिर भी आप ऐसा कह रहे हैं। गाउव के कुछ लोगों ने कहा। उनके बास सुन मुख्या सुहाना के पास आया और उसके चेहरे को बड़े गौर से देखते हुए बोला। मैंने वही किया जो मुझे सही लगा। और आप लोगों को मेरी बात माननी होगी, क्योंकि मैं इस गाउव का मुख्या हूँ। चलो सब अपने अपने घर जाओ। मुख्या जी अपना फैसला सुना कर चले गए और बाकी लोगों को भी वहां से जाना पड़ा, क्योंकि वो मुख्या के खिलाफ नहीं जा सकते थे। तभी काकी ने सुहाना के पास आकर कहा, बेटी तुम ठीक हो, मैं ठीक हो काकी, पर मेरी बच्ची मुझे उसे देखना है। चारपाई के आसपास देखा, पर उन्हें बच्ची नहीं मिली, तो वो भी घबरा गई। दोनों को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर बच्ची गई तो गई कहा। इतने में सुहाना की नजर सामने जमीन पर गई। जमीन पर उल्टे पैरों के निशान बने हुए थे। और वो निशान एक दम लाल थे। उन पैरों के निशान को देख कर ऐसा लग रहा था। जैसे वो किसी औरत के पैरों के होंगे। ये देख कर सुहाना घबरा कर गिरती और कापते हुए बोली। ये उल्टे पैरों के निशान किसके है। ये सुनकर सुहाना के होश उड़ गए किसके थे ये उल्टे पैरों के निशान क्या काके का शक सही है और क्या डायन ही ले गई है सुहाना की बच्ची को जानने के लिए सुनते रहिए